नमस्कार दोस्तों, भारत सरकार के रेलवे मंत्रालय ने A L P assistant loco pilot दो हज़ार चौबीस के लिए नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि इसकी योग्यता क्या है, आयु सीमा क्या है, सिलेबस क्या है, सैलरी क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है और इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है। सब कुछ हम इस वीडियो में बताएंगे। यदि आपने अभी तक Sarkari Result Exam को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें, क्योंकि Sarkari Result Exam देता है यूट्यूब पर सबसे तेज और सबसे सटीक सभी सरकारी नौकरियों से संबंधित अपडेट। देखिए दोस्तों, यह रेलवे मंत्रालय द्वारा असिस्टेंट लोको पायलट का फुल नोटिफिकेशन है, जिसमें आपको यहां पर देखने को मिलेगा ओपनिंग डेट, एप्लीकेशन फॉर्म की ओपनिंग डेट है बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस और इसकी क्लोजिंग डेट बताई गई है उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस। आगे हम देखें तो यहाँ पर पोस्ट है असिस्टेंट लोको पायलट यानी ए एल पी, जिसका लेवल टू है। इनिशियल सैलरी यहाँ पर दे रखी है उन्नीस हजार नौ सौ, मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन है और एज है एक जुलाई दो हज़ार चौबीस से काउंटिंग होगी अट्ठारह से तीस साल। यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात करें तो पांच हजार छह सौ छियानवे टोटल वैकेंसी है। इसके बारे में हम बाकी डिटेल आगे डिस्कशन करेंगे। आगे बढ़ते हुए हम इसके मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में देखेंगे। तो इसके लिए मेडिकल स्टैंडर्ड चाहिए यहाँ पर A one, physical fit and all respects. यहाँ पर डिस्टेंस विजन है सिक्स बाई सिक्स का और बाकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हो। आगे देखते हैं हम इसके एज लिमिट की। तो इसकी एज लिमिट एक जुलाई दो हज़ार चौबीस से काउंटिंग होगी और कैटेगरी वाइज छूट शामिल है, जहां पे S C S T candidate के लिए five year, O B C non creamy layer candidate के लिए थ्री ईयर और बाकी डिटेल यहां पर आप देख सकते हो। इसमें आगे हम देखते हैं तो यहां पर जनरल और ई डब्ल्यू एस की डेट ऑफ बर्थ दो जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे से एक जुलाई दो हज़ार छह के बीच में होनी चाहिए। ओ बी सी के लिए दो जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से एक जुलाई दो हज़ार छह होनी चाहिए। एस सी एस टी के लिए दो जुलाई उन्नीस सौ नवासी से एक जुलाई दो हज़ार छह के बीच डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। आगे हम देखते हैं इसकी एग्जामिनेशन फीस की। तो इसकी एग्जामिनेशन फीस है S C S T, ex serviceman, female, transgender, minority और इकोनॉमिक बैकग्राउंड क्लासेस यानी ई बी सी, इसके लिए फीस रखी गई है दो सौ पचास रुपए और अदर कैंडिडेट के लिए पांच सौ रुपए फीस रखी गई है। बाकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हो। आगे हम देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस में क्या है, सबसे पहले आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करना है। इसके बाद में आपको इन पांच प्रोसेस से होकर गुजरना होगा। पहला C B T one, C B T two और सी बी ए टी यानी computer based aptitude test, documents verification और मेडिकल एग्जामिनेशन। फाइनल सिलेक्शन के लिए आपको इन पांच प्रोसेस से होकर गुजरना होगा। अब इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में डिस्कशन करें तो सी बी टी फर्स्ट का एग्जाम पैटर्न क्या है, ये साठ मिनट के लिए होगा जिसमें पिचहत्तर क्वेश्चन शामिल होंगे और नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड होगी। यहाँ पर और हम डिटेल में देखें तो इसमें mathematics, mental ability, general science और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन होंगे। आगे हम बात करते हैं सी बी टी टू की। तो सी बी टी टू के लिए सी बी टी वन में वैकेंसी का पंद्रह गुना कैंडिडेट को पास किया जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पार्ट ए और पार्ट टू, जिसके लिए दो घंटे तीस मिनट का समय दिया जाएगा और टोटल एक सौ पिचहत्तर क्वेश्चन होंगे। पार्ट ए में नब्बे मिनट और सौ क्वेश्चन, पार्ट बी में साठ मिनट और पिचहत्तर क्वेश्चन, जिसके लिए नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड रखी गई है। यहाँ पर हम और डिटेल में देखें तो सिलेबस फॉर पार्ट ए में आएगा mathematics, general intelligence and reasoning, basic science and engineering. अगर हम सिलेबस फॉर पार्ट बी की बात करें तो इसमें डिग्री, डिप्लोमा, I T I की ट्रेड वाइज यहाँ पर सिलेबस है, जिसे आप इस लिंक पर जाकर देख सकते हो। अगली प्रोसेस होगी आपके सामने कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यानी सी बी ए टी, जिसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद में प्रोसेस होगी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। इसके बाद में आपको मेडिकल प्रोसेस से होकर गुजरना होगा, जिसकी डिटेल आपको इस नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। यह नोटिफिकेशन आप हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हो। आगे हम देखते हैं असिस्टेंट लोको पायलट के लिए मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो इसके लिए टेंथ प्लस I T I होना जरूरी है या tenth plus three year diploma होना जरूरी है या आपके पास बीटेक किसी भी ट्रेड में होना जरूरी है। I T I के लिए ट्रेड आपको यहाँ पर दी गई है, जिसे आप यहाँ पर डिटेल में और देख सकते हो। आगे हम देखते हैं जोन वाइज इसकी पोस्ट। तो यहाँ पर जोन वाइज पोस्ट देखें तो अहमदाबाद के लिए दो सौ अड़तीस, अजमेर के लिए दो सौ अट्ठाईस, बेंगलोर के लिए चार सौ तिहत्तर, भोपाल के लिए यहाँ पर दो सौ उन्नीस और पैंसठ दे रखी है, भुवनेश्वर के लिए दो सौ अस्सी, बिलासपुर के लिए यहाँ पे एक सौ चौबीस, एक हजार एक सौ बानवे, चंडीगढ़ के लिए यहाँ पर छियासठ, चेन्नई के लिए एक सौ अड़तालीस, गोरखपुर के लिए तैंतालीस, गुवाहाटी के लिए बासठ, जम्मू और श्रीनगर के लिए उनचालीस और कोलकाता के लिए दो सौ चौवन के लिए एक सौ इकसठ और छप्पन, मुंबई के लिए छब्बीस, एक सौ दस, मुजफ्फरपुर के लिए चार सौ ग्यारह, मुंबई के लिए छब्बीस, एक सौ दस, चार सौ ग्यारह, मुजफ्फरपुर के लिए अड़तीस, पटना के लिए अड़तीस और प्रयागराज के लिए दो सौ इकतालीस और रांची के लिए है एक सौ तिरपन, सिकंदराबाद के लिए एक सौ निन्यानवे, पांच सौ, सिलीगुड़ी के लिए सड़सठ है और तिरुवनंतपुरम के लिए है सत्तर, यानी टोटल वैकेंसी पांच हजार छह सौ नब्बे, जहां पर आप General, S C, S T, O B C, E W S यहाँ पर आप देख सकते हो डिटेल में। दोस्तों आपको बता दें इस चैनल पर आपको एएलपी से संबंधित पल पल की अपडेट सबसे तेज और सबसे सटीक मिलेगी, इसलिए अभी सरकारी रिजल्ट एग्जाम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही दोस्तों इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे भरे इसके लिए जल्द ही आपको इस चैनल पर वीडियो मिलेगी, इसलिए बेल आइकॉन को ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। यूट्यूब पर सरकारी नौकरियों से संबंधित अपडेट सबसे तेज और सबसे सटीक पाने के लिए सरकारी रिजल्ट एग्जाम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें।